Subscribe now and press the bell icon.
Abhishek kumar Gupta ji YouTube channel में आपका स्वागत है। ये स्पीडी का बाईसवां पार्ट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए उपयोगी है, कृपया इसे एक बार जरूर देखें। ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन, देखिए, रानीगंज कोयला खान भारत के किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है option number C Paschim Bengal. Paschim Bengal Kolkata की राजधानी है। पश्चिम बंगाल में यह खान कोयला का खान है जो बहुत ही प्रसिद्ध है। विभिन्न प्रकार के इससे कोयला का खान निकाला जाता है जो बड़े-बड़े शहरों में बहुत बहुत दूर तक फैलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन के जन्मदाता किसे माना जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी रामानुजाचार्य को भक्ति आंदोलन का जन्मदाता माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का राष्ट्रीय गान है, ये तो सब लोग जानते होंगे भारत का राष्ट्रीय गान क्या है, तो जनगणमन, ऑप्शन नंबर सी सही है। भारत का राष्ट्रगान जनगणमन और राष्ट्रगीत वंदे मातरम और झंडा गीत है हिंद देश का प्यारा झंडा ऊंचा सदा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, देखिए ये रहा, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी शिवाजी को राजा की उपाधि औरंगजेब ने दी थी। औरंगजेब एक मुगल शासक था, इसे जिंदा पीर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पांच नंबर, चुनाव याचिका पर निर्णय लेने का अधिकार किसे प्राप्त है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक उच्च न्यायालय को चुनाव आयोग पर निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनओ के महासभा के प्रथम महिला अध्यक्षा कौन थी? क्वेश्चन एक बार फिर से बोल रहे हैं कि यूएनओ के महासभा के प्रथम महिला अध्यक्षा कौन थी? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित यूएनओ की प्रथम महिला अध्यक्षता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, आनंद डेयरी फार्म किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है आनंद डेयरी फार्म गुजरात राज्य में स्थित है। गुजरात राज्य की राजधानी गांधीनगर। ये रहना नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है। चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा रैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये रहा आप लोगों के सामने, ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है option number C Ashapurna Devi ने सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता था। और यही क्वेश्चन इसमें थोड़ा सा फिर हो गया कि हिंदी में ज्ञानपीठ पुरस्कार सर्वप्रथम किसने जीता था? महादेवी वर्मा ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, दस नंबर क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर शरीफ में स्थित है। अजमेर वास्तव में राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है, आल्प्स पर्वत कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है आल्प्स पर्वत वास्तव में यूरोप महादेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि आल्प्स पर्वत किस प्रकार का पर्वत है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है आल्प्स पर्वत एक प्रकार का वलित पर्वत है। कुछ वलित पर्वतों के नाम बोल रहा हूं, Himalaya, Alps, Ural, Rockies, Andes, ये सभी वलित पर्वत के ही उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है किस संविधान संशोधन के द्वारा मतदाता की आयु सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इकसठवां संविधान संशोधन। इसके द्वारा मतदाता की आयु 21 साल से 18 साल कर दी गई। एकदम इजी क्वेश्चन, फिर भी पढ़ देता हूं। भारत का राष्ट्र पशु कौन है? ऑप्शन नंबर बी, बाघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हिरोशिमा पर गिराए गए बम का नाम क्या था? तो एक बार हिरोशिमा पे बम गिरा था, एक बार नागासाकी पे, एक बार 6 अगस्त को बम गिराया गया था, एक बार 9 अगस्त को गिराया गया था। हिरोशिमा पे 6 अगस्त 1945 को बम गिराया गया था, उस बम का नाम लिटिल बॉय था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है भारतीय स्थल सेना के उत्तरी कमांड का मुख्यालय कहां पर स्थित है? भारतीय स्थल सेना तो थल सेना हो गया, पूछ रहा है इसका उत्तरी कमांड का मुख्यालय कहां है? तो उत्तरी, ऊ से उत्तरी, ऊ से उधमपुर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन है थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतरराष्ट्रीय मुख्यालय कहां पर स्थित है? क्वेश्चन एक बार फिर से बोल रहा हूं कि थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतरराष्ट्रीय मुख्यालय कहां पर है? तो आंसर हो गया अडियार, ऑप्शन नंबर सी। हौला क्वेश्चन समझ के छोड़िए मत, देखिए एग्जाम में अक्सर हौला ही गलत हो जाता है, बड़े बड़े क्वेश्चन तो छोड़ के ही आ जाते हो। क्वेश्चन 18 नंबर, अंग्रेजों का प्रथम संघर्ष किस मुगल शासक के साथ हुआ था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, औरंगजेब के साथ अंग्रेजों का पहला संघर्ष हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है विलायत खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है विलायत खां एक प्रकार के सितार वादक थे, option number C. Next question देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख बंदरगाह कौन था? तो चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे प्रमुख बंदरगाह लोथल था। लोथल वास्तव में अभी गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इसका सही आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, संतूर वादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिद्धार्थ किस महान व्यक्ति के बचपन का नाम है? ये आप लोग से भी विदित होगा। इसका सही answer option number C, Gautam Buddha का नाम सिद्धार्थ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संथाल विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, संथाल विद्रोह के प्रमुख नेता सिंधु और कानू दो व्यक्ति भाई थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरि पंडित हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है option number C, Pandit Hariprasad Chaurasia प्रसिद्ध बांसुरी वादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है शेयर बाजार का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही answer option number B, SEBI द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हल चलाने के निशान हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है कालीबंगन, ऑप्शन नंबर डी। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ गया। क्वेश्चन है बीमा क्षेत्र का विनियमन कौन करता है? तो इसका चार ऑप्शन दिया गया दोस्तों, इसका सही आंसर है बीमा क्षेत्र का नियमन आईआरडीए करता है, इसको इरडा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये देखिए क्वेश्चन है पंचायत और नगर पालिका का चुनाव कौन करवाता है? चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पंचायत और नगर पालिका का चुनाव राज्य चुनाव आयोग करवाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो इसका सही आंसर हो गया दोस्तों, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी महान्यायवादी होता है, ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गॉड इज ग्रेटेस्ट किस देश का राष्ट्रीय गान है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, यह अफगानिस्तान देश का राष्ट्रीय गान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आ गया कि एड्स का नामकरण कब हुआ था? एड्स का नामकरण कब हुआ था? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, एड्स का पहली बार नामकरण उन्नीस सौ बेरासी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है डेंगू ज्वर किसके कारण से होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका सही answer option number B, virus के कारण डेंगू ज्वर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन है आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद है। तैतीस नंबर क्वेश्चन है, आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद है, तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, माल्टोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मृत्यु दंड पाए अपराधी को क्षमादान करने की शक्ति किसको प्राप्त है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रपति को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये रहा आप लोगों के सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन एक सरोद वादक है? तो इसका सही आंसर है अमजद अली खां एक प्रसिद्ध सरोद वादक है। अल्लाह रखा तबला बजाते पन्नालाल घोष बांसुरी, एस बालचंद्र वीणा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है सरकारी नौकरियों में आरक्षण किस अनुच्छेद के आधार पर प्रदान किया जाएगा या जाता है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद सोलह के चार। नेक्स्ट क्वेश्चन दे, क्वेश्चन है भारत के राष्ट्रपति का अधिकार किसके समतुल्य है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इंग्लैंड के शासनाध्यक्ष के समतुल्य है भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुनैन औषधि का प्रयोग किस बीमारी के लिए किया जाता है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, मलेरिया। यह कुनैन औषधि सिनकोना वृक्ष से प्राप्त होता है। नेक्स्ट अंतिम क्वेश्चन है कि चाय पेड़ के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, पत्ती से। चाय पेड़ के पत्ती से प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो के लिए दोस्तों इंतजार करें और वीडियो इससे पहले पूरे पार्ट का वीडियो देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन दिया गया है, चैनल को सब्सक्राइब करके डिस्क्रिप्शन दिया गया है उससे देख सकते हैं। जय माता दी।